पर्फेक्ट डिटॉक्स पर्फेक्ट डिटॉक्स सरीर के पर्फेक्ट डिटॉक्स की तलास में मानब हमेशा रहता है और आज हम आपको बताएंगे लगभग मुफ्ट में तियार करने वाला बाडी का ऐसा डिटॉक्स जो एक महीने के अंदर आपके जीवन की काया कल्प करने में सक्छम है हर माइने में काया कल्प करने में सक्छम है आपके दिमाग के तेज करने में आपके चेरे आपके सरीर में ओजस बढ़ाने में चमक लाने में आपको रोगों से लड़ने में या नए रोग ना करने के में आपकी उर्जा बढ़ाने में सारी मांसिक उर्जा दोनों बढ़ाने में बहुत कारगर है तो आज हम आपके लिए लाए हैं यहाँ पचास पैसे से भी कम पई से खर्च करके त्यार होने वाला दुनिया का पर्फेक्ट डिटॉक्स रमश्कार साथियों डॉक्टर ओमन्ख ना हुमीओपेथिक क्लीनिक के इस प्रोग्राम में आपका वार फिर स्वागत है साथियों गया हम लोग है आज की साइंस डिटॉक्स के विशे में बात करती है ने बहुत सी ओंइविणताया ने के लिए लीवर को डिटॉक्स करने के लिए हर्ड को डिटॉक्स करने के लिए मस्ट को डिटॉक्स करने के लिए लेकिन आज हम आपके लिए एक ऐसा नुस्खा लेकर आएं साथियों जो नुस्कों के पिता जी है एक ऐसा काम जो आप कर लीजे साथियों आपका बाड़ी पूरी तरह डिटॉक्स हो जाएगा और यहाँ वीडियो इंस्पाइड है और डेडिकेटेड है मेरे गुरु जी को, मेरे सद्गुरु जी को सद्गुरु जी के चेनल पे हमने यह वीडियो देखा था तो मैंने कहा कि मैं अपने सब्दों में भी यहाँ बात कर लूँ जब से हमने उनका यह वीडियो देखा है अभी हाली में देखा है मान लीजे 15-20 दिन पहले उन्होंने पोस्ट करा था तो मुझे कहने में कोई गुरेज नहीं है साथियो तब उन्होंने पोस्ट करा था और हमने देखा तो मैं इससे प्रियूरित होके यह काम को उसी दिन से खुद करने लगा पहले दो-तीन दिन थोड़ी अस्विदा हुई क्योंकि जब अच्छी चीज होती है वहाँ थोड़ा सा शुरू में दुखदाई होती है लेकिन आगे चलके वही आपके गर्व का कारण बनती है वही आपके प्राइट का कारण बनती है और वही आपके समाज में आपको स्थान दिलाने में एक एहम रोल प्ले करती है तो यहाँ वीडियो मैं डेडिकेट करूँगा मेरे गुरू सद गुरू जी को मैं उनसे मिला कभी नहीं हूँ लेकिन मेरे चैनल की क्वालिटी, मेरे चैनल का प्रोग्राम एक्जीक्यूशन और हमारे चैनल का कंटेंट टॉप क्लास हो, अल्टिमेट हो यहाँ जो भावना मैंने सीखी है, वो मैंने सद्गुरू जी से सीखी है मैं समझता हूँ कि दो लोग हिंदुस्तान में ऐसे हैं, जिनका काम टॉप क्लास है पहले हमारे परधान मंत्री मानिये परधान मंत्री मोधी जी का मैं यहाँ काम की चर्चा के विशे में बात नहीं कह रहा हूँ काम जो अच्छा बुरा आपकी राय होगी हमारी राय है लेकिन जो उसका एक्जीक्यूशन और पब्लिक के सामने प्रेजेंटेशन है वहाँ टॉप क्लास मेनेजमेंट जो है कि फोटो जो आती है वो मन करता है और ऐसी फोटो अपनी भी कितनी चाहिए तो वहाँ जो इंस्पिरेशन है मानिय प्रधान मंत्री जी और सद्गुरू जी ये दो लोग हिंदुस्तान में टॉप क्लास काम करते हैं तो हमारा चैनल भी इंस्पारड है ऐसे लोगों से काम करने से जो अच्छा काम करते हैं तो साथियों एक बहुत ही बहतीन बात आपको बताता हूं इसको आप जिस दिन ये वीडियो देखिए ये एक रुपए से कम तियार होने वाली बात है साथियों जिस दिन आप ये वीडियो देखिए मैं आपसे निवेदन करूंगा अगले दिन से आप ये काम शुरू कर दीजे और एक महिने में मुझे फाइदा मिला है दस दिन में एक महिने में मैं समझता हूं मेरा फाइदा मुझे बहुत फाइदा मिलने लगेगा और मैं आपके ये भी एक प्रेयर स्वरूप ये वीडियो लेकर आया हूँ, सद्गुरु जी का बनाया हुआ वीडियो था, मैं अपने सद्दों में आपको प्यार कर रहा हूँ, क्योंकि जो चीज जिसकी है, उसके नाम ही होनी चाहिए, हलाकि उन्होंने भी कहीं से पढ़ा होगा, देखा होगा, नालिश तो पास होती है फ्रम जन्डेशन टू जन्डेशन, लेकिन मुश्टक्वाई उनसे, तो साथियों बहुत ही मुष्ट का लगभग नुस्का है साथियों, फ्री का नुस्का है, और आपको इसके लिए साथियों कुछ नहीं करना है, आपको नीम की पत्ती ले लेनी है, नीम की पत्ती लेके आपको नीम की पत्ती को सुखा लोना है, और सुखा के उसको पाउडर फांग में बना लेना है, नीम का पेड़ा आप ढूनेंगे तो मिल जाएगा, का सबसे important पेड़ ऐसा पेड़ जिसकी हर हर चीज काम में आती चाहे उसकी पती हो चाहे उसके फूलों चाहे उसकी टेहनी हो चाहे उसकी छाल हो चाहे उसकी जड़ हो हर चीज की medicinal value stress है ऐसा नीम आपको free में उपलब्ध है कहते नहीं है क्यों पड़े हो जो चक्कर में, कोई नहीं है टक्कर में, तो नीम की टक्कर कहीं पर भी नहीं है, और ये भारत ऐसा देश है, जहां पर मुफ्त में उपलब्ध है, और कहीं आप चार पत्ती तोड़ रहे होंगे, तो कोई आप से पैसा नहीं मागेगा, तो आप नीम ले लिजे, मैं इती इसलिए कर रहा हूं कि मैं आपको प्रिरित करना चाहता हूं ये काम करने के लिए, आज के दौर में जब दिन बर हमनों को यहां नहीं पता रहता है, दिन बर क्या खाते रहेंगे, जहां जो मिले वो खाते रहेंगे, तो कम से कम सुबह अपने बाड़ी को डीटाक्स कर दे और वो भी कमप्लीट डीटाक्स, तो आप नीम ले लें साथी, उसको क्रश कर लें, उसका पाउडर बना लें, और आप उसमें मिला दें, अगर आपके पास इतना बड़ा बावल नीम है, तो उसका एक चोधाई पार्ट आप उसमें मिला दें, हल्दी यानि टर्मरिक, पासर के दोर में, जब आपकी सीटे नहीं खा लियें, कहीं पहलाज का, आप राजीव गांदी चले जाओ दिल्ली में, आप टाटा चले जाओ मुंबई में, आप कहीं चले जाओ जल्दी आपको एपाइन्मेंट नहीं मिल ला है, तो ऐसे में डीटॉक्स में हल्दी का रो अगर आपना पीपाइती कडवी चीज हमारी नई पीडी थोड़ी नाजूख है, तो वो छोटी-छोटी ती कंचे नुमा जो है, वो गेंद बना ले बाल्स बना ले नीम और टर्मरिक की, उसको मिला के रोज सुभा एक दो बाल्स को निगल लिया करे, फिर भी कडवापन म मिले, तो साथ में सहत पी लिया करे, आप ऐसा करेंगे साथियों, तो आप देखेंगे, एक महीने के अंदर आप बदल जाएंगे, जैसे कि हमने सद्गुरु जी को देखा था, उन्होंने कहा था, आपके हर सहल में, हर सेल में, सरीर के हर पोसिका में चमक आ जाएगी, ओज अगर कोई ऐसा व्यक्ति है, जिसको लगता हूं मेरी ओ लोग आकरशित नहीं होते, तो आप ये नुसका एक महिना करिए, मैं आप से भरोसा दिलाता हूं कि 99.99% आप आकरशन का केंदर होंगे, इस नुसके को करिए साथियों, और हम बताते हैं ऐसा क्यों होगा, ऐसा साथ इसलिए होगा, क्योंकि नीम, यानि निमबा, यानि बेस्टोरर और गुड हेल्थ, इसमें पाए जाता है निमबिन नाम का कंपाउंड जो एंटी हिस्टामीन है, एंटी एलर्जिक है, तो यहां आपके बाड़ी को डिटॉक्स करेगा, और साथ यो हल्दी यानि टर्मेरि प्रजिक दुनिया का स्रेष्ट इम्मूनामाड्यूलेटर है, इम्मूनामाड्यूलेटर वो स्सिंटम, वो सास्टेनसिज होते हैं जो आपके बाड़ी के इम्यून सिस्टम को एक्टिब करते हैं और डब बीसी को कंट्रोल करते हैं इसलिए यहां टर्मरीक आपके बाड़ी को डिटॉक्स करेगा तो साथियों आप इस नुस्के को करिएगा और हमको बताईएगा कि आपके सरीर का जो ओजास है आपकी कोशिकाओं का जो ओजास है जो आपको कलेक्टिवली आपके सरीर को रेडियेशन आफ एनरजी में करता है उसको आपको एक महिने में आपको फर्क अपने मैसूस हुआ की नहीं कमेंट पोर्शन में लिखके बताईएगा मन में कोई कोई कोरी हो तो वाट्सैप करिएगा हमारे वाट्सैप नंबर पे प्रियास करेंगे आपकी बात का उचे जवाब दे पाएं निवेधन करेंगे साथ के वह यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिए शेयर करिए अपने चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन क्लिक करके सबसे पहले सबसे नियाव वीडियो यहीं प्राप्त करते रही है आपका साथियों इती देर हमारे साथ रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद बढ़ा है झाल झाल